दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं दो ऐसी कार के बारे में जो कि अपनी सेगमेंट में सबसे अच्छी मानी जाती हैं और दोनों ही कार काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग रहती हैं। उनमें से एक है किया कैरेंस और दूसरी है एर्टिगा। और आज हम इन दोनों का बेस मॉडल जो है वो कंपेयर कर रहे हैं कि ये दोनों कार जो है कम प्राइस में क्या-क्या चीज़ें ऑफर करती हैं। तो पहले बात करते हैं दोनों की डायमेंशन की। तो जो किया कैरेंस की लेंथ है वो है पैंतालीस सौ चालीस एम एम, विड्थ है अठारह सौ एम एम और हाइट है सत्रह सौ आठ एम एम। जो उसका व्हील बेस है वो सत्ताईस सौ अस्सी एम एम का। वहीं अर्टिगा की जो लेंथ है वो है तैंतालीस सौ पचानवे एम एम, विड्थ है सत्रह सौ पैंतीस एम एम और हाइट है सोलह सौ नब्बे एम एम। जो उसका व्हील बेस है वो है सत्ताईस सौ चालीस एम एम का। अगर ओवरऑल साइज़ की बात करें तो किया जो है थोड़ी सी आपको बड़ी लगेगी देखने में एर्टिगा से, ओवरऑल साइज़ में भी, लेंथ में भी, विड्थ में भी और थोड़ी सी हाइट में भी। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं इंजन की कि दोनों कार कौन-कौन से जो है इंजन ऑफर करती हैं। एर्टिगा में चाहे आप टॉप मॉडल लें या बेस मॉडल, आपको एक ही इंजन देखने को मिलेगा और इसमें ना ही आपको डीजल इंजन मिलता है ना ही कोई और तीसरा इंजन मिलेगा। बस वही जो सेम इंजन जो वो ऑफर करती है पेट्रोल में, वही इंजन आपको हर एक मॉडल में देखने को मिलेगा। तो एर्टिगा में आपको एक सौ तीन पी एस और एक सौ सैंतीस एन एम वाला पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि चाहे आप एल एक्स आई लो या उससे एक ऊपर, सेम वही इंजन आपको सभी में देखने को मिलेगा। और किया में भी आपको एक सौ पंद्रह पी एस और एक सौ चवालीस एन एम के टॉर्क वाला इंजन देखने को मिलेगा, जो कि प्रीमियम में आता है, जो कि इसका बेस मॉडल है। और इसमें टर्बो पेट्रोल और डीजल इंजन भी आता है, उनमें भी आपको बेस मॉडल में देखने को मिल जाएगा, लेकिन इनके जो प्राइस हैं फिर वो एक्स्ट्रा थोड़े से बढ़ जाते हैं, फिर वो इसके कंपैरिजन में नहीं आ पाते हैं। अगर हम ओवरऑल इंजन की बात करें तो किया में है थोड़ी सी आपको जो है एक्स्ट्रा पावर देखने को मिलेगी कंपेयर करें एर्टिगा से। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं एक्सटीरियर की कि दोनों कार एक्सटीरियर में क्या-क्या चीज़ें ऑफर करती हैं। दोनों ही कार का जो एक्सटीरियर है, लुक है, एकदम ही डिफरेंट है, आपको कोई भी चीज़ ऐसे सेम देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन हम बात करेंगे फीचर की कि दोनों कार फीचर में क्या-क्या चीज़ें देती हैं। तो दोनों ही कार में आपको हेलोजन लैंप मिल जाएंगे और एलईडी टेल लाइट भी दोनों कार में मिल जाएगी। दोनों ही कार में आपको व्हील मिल जाएंगे, वो भी कैप के साथ। एक में आपको आर फिफ्टीन और आर सिक्सटीन के व्हील जो है ऑफर किए गए हैं, वहीं एर्टिगा में आपको सिर्फ आर फिफ्टीन के स्टील व्हील ऑफर किए गए हैं। दोनों ही कार में आपको नॉर्मल एंटीना मिल जाएगा और रियर पार्किंग सेंसर्स भी दोनों कार में आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन बात करते हैं उन चीज़ों की दोनों कार में जो थोड़ी थोड़ी सी डिफरेंट हैं। जैसे कि किया में आपको फ्रंट ग्रिल जो है वो ब्लैक और सिल्वर फिनिश के साथ मिल जाएगी, वहीं एर्टिगा में आपको ये पेंटेड ग्रिल मिलेगी जो कि नॉर्मल में आपको क्रोम के साथ आती है। वहीं किया में आपको इंडिकेटर मिल जाएंगे फेंडर्स पर और साथ ही साथ इसमें आपको स्किड प्लेट्स भी आपको ऑफर की गई हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको दोनों कार में देखने को मिल जाएंगी। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं इंटीरियर की कि इंटीरियर में दोनों कार क्या-क्या चीज़ें ऑफर करती हैं। पहले बात करते हैं उन चीज़ों की जो कि दोनों कार में सेम टू सेम मिलती हैं। तो दोनों ही कार में आपको चारों विंडो के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, 12 वोल्ट पावर सॉकेट मिल जाएंगे, आर्म रेस्ट मिल जाएगा विद स्टोरेज के साथ, सीट बैक पॉकेट्स मिल जाएंगी, मैनुअल एसी मिल जाएगा दोनों में, सनवाइजर, टिकट होल्डर और बोतल होल्डर जो है दोनों ही कार्स में आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर सीट्स की बात करें तो किया में आपको लेदर ब्लैक सीट मिल जाएंगी विद सिल्वर फिनिश के साथ। वहीं एर्टिगा में आपको डुअल टोन इंटीरियर मिलता है नॉर्मल फैब्रिक के साथ। लेकिन अब बात करते हैं उन फीचर्स की जो कि दोनों कार अलग-अलग ऑफर करती हैं। अगर अब बात करें एर्टिगा की तो एर्टिगा में ऐसा कोई भी एक्स्ट्रा फीचर नहीं आता जो कि किया ऑफर नहीं करती, लेकिन किया में काफ़ी सारे जो है आपको फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि roof AC vents, one touch fold and tumble seats, adjustable driver seat, arm rest मिल जाएंगे इसमें स्टोरेज के साथ, डोर आर्म रेस्ट भी मिल जाएंगे और सीट बैक पॉकेट जो है दोनों में ही एक्स्ट्रा आपको देखने को मिल जाएंगी। इसमें आपको यूएसबी फास्ट चार्जिंग पोर्ट्स भी मिल जाएंगे और एडजस्टेबल आईआरवीएम भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर दोनों के इंफोटेनमेंट की बात की जाए तो किया में आपको 7 इंच का डिजिटल क्लस्टर मिल जाएगा और वहीं एर्टिगा में आपको एनालॉग क्लस्टर मिलता है। और दोनों ही कार में इंफोटेनमेंट सिस्टम के नाम पर आपको कुछ भी चीज़ें नहीं मिलेंगी, वो आपको आफ्टर मार्केट या आप चाहें तो शोरूम से ही कुछ पैसे एक्स्ट्रा देकर लगवा सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं सेफ्टी की। सेफ्टी में दोनों कार क्या-क्या चीज़ें ऑफर करती हैं। पहले बात करेंगे उन चीज़ों की जो कि दोनों कार में सेम टू सेम मिलती हैं। तो दोनों ही कार में आपको ABS, EBD ये चीज़ें जो है आपको दोनों ही कार में मिल जाएंगी। इंजन इमोबिलाइजर मिल जाएगा, चाइल्ड सीट्स मिल जाएंगी, सेंट्रल लॉकिंग मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें आपको दोनों कार में मिल जाएंगी। अब बात करते हैं कि किया जो है क्या चीज़ें एक्स्ट्रा ऑफर करती है एर्टिगा से, क्योंकि एर्टिगा कोई भी एक्स्ट्रा फीचर नहीं देती जो कि किया प्रोवाइड नहीं करता। तो किया में आपको 6 एयरबैग मिल जाएंगे, वहीं एर्टिगा में आपको सिर्फ 2 एयरबैग देखने को मिलते हैं। वहीं किया में आपको ESP यानी इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम भी देखने को मिल जाएगा। और किया में आपको hill hold, hill descent control, vehicle stability control, 4 disc, tyre pressure monitoring system, speed sensing auto door lock and impact sensing auto door unlock जैसे फीचर जो है किया में देखने को मिल जाएंगे। ओवरऑल अगर सेफ्टी की बात करें तो दोनों कार जो है आप 3 स्टार रेटिंग के साथ कह सकते हैं, लेकिन फीचर्स वाइज देखें तो किया जो है काफ़ी सारे जो है सेफ्टी फीचर्स प्रोवाइड करता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं प्राइस की कि दोनों कार के प्राइस में कितना डिफरेंस है। तो किया का जो बेस मॉडल का प्राइस है वो है 9,60,000 रुपये और ये सिर्फ पेट्रोल में आपको देखने को मिलेगा। वहीं मारुति की बात करें तो मारुति का जो प्राइस है वो है 8,40,000 रुपये एक्स शोरूम। तो दोनों के प्राइस में जो है करीबन करीबन 1 लाख का डिफरेंस आप कह सकते हैं। चलिए बात करते हैं फाइनल डिसीजन की कि इस रेस में कौन सी कार आगे है। तो किया जो है 1 लाख एक्स्ट्रा ले रहा है, लेकिन आपको उतने ही ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर प्रोवाइड कर रहा है। Looks, feature, safety, interior, road presence Kia ज़्यादा बेटर ऑफर कर रहा है। साथ ही किया जो है एसेसरीज भी ऑफर कर रहा है आपको टॉप वेरिएंट जैसी, लेकिन मारुति में काफ़ी सारी चीज़ें जो है मिसिंग है।
मगर मारुति के जो बेस वेरिएंट से एक ऊपर वाला वेरिएंट है उसमें आपको सीएनजी मिल जाती है, जो कि उसका सबसे ज़्यादा बिकने वाला वेरिएंट है। लेकिन रियल लाइफ सेफ्टी में अगर दोनों कार को आप कंपेयर करें क्रैश टेस्ट के मामले में, तो दोनों ही कार जो है सेम सेफ्टी जो है आपको प्रोवाइड करती हैं। चाहे आप एर्टिगा ले लें या किया, दोनों में ही आपको जो है सेम सेफ्टी मिलेगी, बट किया जो है थोड़े से एक्स्ट्रा फीचर जो है प्रोवाइड कर रहा है। और दोस्तों एक और चीज़, अगर आप एर्टिगा के बेस से एक ऊपर वाला मॉडल लेते हैं, यानी कि जो करीबन साढ़े नौ लाख का आता है LXI से ऊपर, उसे भी आप किया के बेस मॉडल से कंपेयर करें तो भी किया जो है उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर प्रोवाइड कर रहा है हर चीज़ के मामले में, चाहे सेफ्टी के मामले में चाहे लुक्स के मामले में। तो प्रेफरेंस आपकी होगी कि आपको कौन सी कार ज़्यादा पसंद आती है लुक्स में, फीचर्स में। अगर आप फीचर्स वाइज देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है किया जो है एक्स्ट्रा फीचर प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन एर्टिगा जो है काफ़ी ज़्यादा बिकती है। क्यों? उसका कारण है सीएनजी, जो कि किया प्रोवाइड नहीं कर रहा। तो अब आप देखिए आपकी डिमांड क्या है, आपको एक सीएनजी वाली कार चाहिए या एक पेट्रोल वाली कार, या उसका सिर्फ बेस मॉडल ही लेना है, ये डिपेंड आप पर करता है कि आपको कौन सी कार चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। जाते जाते वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।